अधियलो स्ट्यांट विलकम टू लाइन क्लास्जेस मेसेंजर क माथ हम पले समन का च्विस का शेप्टर कर रहे थे आंक्डू आंक्डों का वरगी दीे पर देंदें इनको Mayक करते हैं को पका संंगदन को उसका वरकी कर participants देखो एक बात मैं आपको यहीं कलियर कर देता हूं इन चीजों के बारे में आपको पता होगा तब ही जाके हम आगे आगे हम जब वर्गीकन करेंगे हमें आगड़े दिये होंगे और एक्जाम में परसन भी ऐसे पुछे जाते हैं आपको आगड़े दिये होंगे आपको उसको वर्गीकन में डालना होता है तो इसको हमें द्यान से पढ़ना है द्यान से आपको देखना है देखो हमने जो क्ला घरए एक करता नगर यह को अख्रता प्रिषकत आंगरे को तो देड़ के रूप में होते हैं जिन को बूसकरों में निकाल सकते हैं प्रिषकत आंगरे जिननकों में डाल डिया गया है यह हैं पर्शन सिधा होता है यां में बता देते हैं एक सिंपल तरीके से बैद जो वर्गिगन किया जता है ना वर्गिगन वो हम एप रिसकत आंक्डों का करेंगे क्योंकि आंक्डे आपको दिये होंगे जो एप रिसकत दिये होंगे जिनको सिस्टम से अरोई या अवरोई करम में नहीं डाला होगा आपको उसके दापर उसको संक्तित करना है उसको अरोई या अरोई करम में डालकर उसको आगे वर्गों में डालना है ठीक है आगे जो मारा नेक्स चेप्टर आता है आंकडों के वर्गी करन में देखो आंकडों का जो वर्गी करना है उसमें आंकड़े कही परकार क्यों होते हैं सबसे पहले हम आपको के बारें पढ़ लेते हैं बहुत पगार के होते हैं एक तो होते हैं जो सम्मे के कोड़िंग होते हैं आखड़ी जैसे वर्स की बात होती है महिने की बात होती है हफते की बात होती है या आप कह सकते हो दिन की सम्मे की जो बात होती है इसे आखड़ी होत ग्यारा की जो जनगन्ना हुई थी उसमें 121.67 करोड है यह क्या है यह सम्मे के अर्कोर्डिंग आपको आगड़े दिया गया है सम्मे के उनसार है अगर इसकी आपको टेबल मुनाने पड़े तो आप यह लिखोगे यहां लिखोगे वर्स और यहां लिखोगे आपके जो भी जन्दसंक्या और जन्दसंक्या भी क्या आँकड़ों में इसको आगए आप लिखोगे 2001 के अंदर यहां लिख दोगे 102.87 करोड यहां पर 2011 में यहां लिख दोगे 121.67 करोड यानि करोड तो पहले लिख दे है तो कहने का मतलब है यह आपको लिखोगे वो सम्मे के अंसार ह अधिया एक आंकड़ करते हैं इसके अंधर करते हैं समय के वाणदे के कहलते हैं यानि यह तो संभी स्थान के घोडिनिंग जैसे मैं के चाहिकता हूं बाहरत की बात करता हूं बात में इतने रोजगार है हमीस की बात करता हूं मैं चीन की बात चाहिえー यह लिखे ज newcom in सब क्या यह स्थानिक आंकड़े हैं यह परदान किये जाते हैं तो एक तो हम करेंगे और यह तो कि मातरा में नि को कर सकते हैं उसके बाद भुनात्मक आंकड़े निए गुनात्मक में जैसे स्वास्तिय से समध्यद है अच्छा या बुरा है इमांधारी के हम ने बात की थी राश्टर प्रेम की बात की देंको राश्टर प्रेम या तो है या नहीं है इनको संक्च्श व्यक्त निए कर सकते हैं यह बुरी ओंड़ी हлам फर्ट एज तो के और चल्वा की इंदर दे रखिए मू दो प्रकार लियर के लिए जिर करथ है एक्षय ज्याइट जोब ही संक्या होती है टिकनर होते हैं एक अंखडो डू ियल्टे है ठीक है क्लिश वॉसर्पए ेनकल उट एख होते हैं संतत और वीवित ये क्या होते हैं इनके बारे माजण के प्लास के अदर बड़ी तरीके से अजन करेंगे क्योंकि यह कुँए जब करेंगे ना तब भी जा कि करते हैं अब संतच्चर की है देखो संतच्चर वो होते हैं जिनका कोई भी मान हो सकता है कोई भी संक्यात्मक मान हो सकता है जैसे कोई पूरन संक्या भी हो सकते हैं यह संतच्चर यह आप कह सकते हो बिन भी हो सकता है कोई भी मान हो वोटोंता है को बीमान जैसे में 123 लिख दो मघन कितना होता है बहुत एकластمر चार एक चार कि इतना होता है एक दास्मलों चार एक चार मैं अंडूर 30 का माने होगाँ एक सातीन दो यानि यह भी क्या होते है संतर्चर नश्चका कोई भी संक्यात्म मान्होंता है कि जैसे एक्ञाम्पल लगती है प्रिशार का उच्का एप बात करता हूं संत्रसर्चरू कि उच्षा पूरण संक्या वह सकती है और पॉर्ट भी हो सकती है यह इसका मान आ सकता है जैसे बात करूं उसके मात अंकों की बात करूं अंक होते हैं तो मार्क्स होते हैं वो पूरन भी हो सकते हैं से मेरे दस में से मेरे साथ अंक आ गए ये तो पूरन आ गए मेरे 67 भी आ सकते हैं मेरे पौड़े 8 भी आ सकते हैं यानि 7.5 भी आ सकते हैं 7.3 बटा 4 भी आ सकते हैं 7.1 बटा 4 भी आ सकते हैं यानि कहने को मतलब ये वो मान होते हैं जिनका कोई भी संक्यातों का मान हो सकता है ये आपको फिर समझाएगा इसके बादे मैं कुछ एक्जांपल को एक उससे पहले विव्त रोकर ले ठीका कोई भी संक्या मुँद्ध का अर्थ क्या है इसका तुण समझ भिए आप संत्रचर का दी कोई कक्ष्या में छत्र होगी संक्या या तो 10 होगी या 20 होगी या 15 या 25 जितनी होगी कभी होता है भी साथे 12 होगी साथे 20 होगी या 30.5 होगी ऐसा हो सकता है कभी नहीं हो सकता यह पूरण संक्या या तो 30 या एकत्तिस मैं लिख दूँ 30.5 एकत्ति पाइंट फांच ऐसा कुछ भी नहीं है या तो 30 होगी या 31 होगी अब यह तो थी है पूरण संक्या और जब पूरण संक्या आती है वह होता है विजिट्चर अब एक चोटाथ एक्जामपल देता हूं मैं कहता हूं 30 से 40 का एक बरग बना देता हूं मैं 30 से 40 का बरग और उसके अंदर टोटल 10 स्टूडेंट आते हैं इसका मतलब 3040 के बीच में जो मार्वस आए है वह उसमें 10 स्टूडेंट रेसी है जिसका 3040 के मार्वस आए हैं अब 30 हो सकते हैं 31.5 भी हो सकते हैं इसका मतलब यह संताचर में आता है, संताचर में आता है, किसी में आता है, संताचर में, इसके मध्या का कोई भी मान हो सकता है, 31.3 पाइंट चार भी हो सकता है, 31.5 भी हो सकता है, 31.99 भी हो सकता है, 25.99 हो सकता है, कुछ भी मान हो सकता है, 38.10 हो सकता है, इसका कोई भी मान sounds चर्म अगर मैं बात कुरूं FL 50 Sud 6 की मद्दे स्टूडेंट थी100 perform n की मद्दे स्टूडेंट है इसके अंदर कोई भी मान नहीं हो सकता या सिरफ पूरं मान ओगा या तो 30 appears 31 है 32 bigger 33 or 24 और 35 IPS Yay 49 नहीं के दंट संक्या के रूप में चलती है कि इनके मद्द्य इसा कोई मान नहीं हो सकता जो भीवळचित स。 में Statha ब accidentally केsam मैं 300 नहीं होता हुआ कि वेन एक 30 21 के मद्द्द. ही कि तो वुभत पॉँइनक है 30 चाथ 254 यह एक कि written बॉनान में तब चलता है यह वीवधचार केता है यह तो 30 होगा या 31 होगा और जिसमें बताया था आपको खक्षे मेन छात्रों की रिरा या 31 होगा यह पresh find in future this is a coi matter है मपласंजगे तो संत्र्चर Rapot आप आप ये भी लिख सकते हो पूरन संक्या भी हो सकती है 1234 आप ये भी लिख सकते हो बिन भी हो सकता है को विवान हो सकता है जिसमें पूरन संक्या की बात होती है उसके अंदर कोई भी मान नहीं हो सकता है उसमें निश्चित मान होता है या तो या 31 या 32 या 20 या 15 ठीक है जैसे अंडूर 2 का मान होता है पाइंट 414 अगर यह आप से पूछा रहे तो यह रखना यह संतर्चर है कौन सा चरह संतर्चर है विक्चर नहीं है क्यों विक्चर में यह पॉइंटों वाला मेटर नहीं होता ठीक है अब आगे हम पढ़ते हैं यह तो आप आगया संतर्चर और विक्चर यह आगया आपको काम आएगा जब आप टेबल मिना होगे जब आप किसी का एजामपल लिखोगे और जिनका आप जब भी वर्गों में डालोगे क्योंकि जो वर्गों में डालते हैं वो संतत्चर को डालते हैं वर्गों में डालते हैं वो क्या डालते हैं संतत्चर को डालते हैं कैसे जिसे मैं यह लिक दूँn 0-10, यह वरग मना देतbility हूं मैं चोछा एक्षाumn लेते हैं 10-20, 20-30 30-40 एधर मैं लिक देता हूं इसका मतल क्या हूँ आप लिए सizar के मद्या नंबर आए हैं आफ जिरोwest के मद्यां कोई मान मैंना सकते है जिनका 2030 मद्य मान इसकते हैं चाहरे avez पांच ऐसी हैं जिनका चालीस और पचास के मद्दे माना आए यह तो की संतत्थ चर की बात है संतत्थ चर लेकिन बिविग चर होता है वह क्या कहता है वह स्परस्ट कहता है इसके अंदर पॉइंट वाद नहीं देएगा यह कहेगा भी एक दो तीन चार पांच कोई भी मान आ सकता है कोई भी मतल यह नहीं भी पॉइंट पा जाएगा इसके इंदर फिक्स होता है ताइफ देखो जिरो से दस्की बात करें तो या एक या दो या तीन या चार या पांच छे साथ आठ नो डस शिरफ इतनी मान आ सकते हैं यह कहता है वीट्चर बहुत मान हो सकते हैं लेकिन इसमें फिक्स होता है यह पूरान रूप से चलता है वहता है बीवीक चला बासम भी चलत है especially पूरन संक्या ज्याश्य घी सिर्जी ममनें आपको एजांपल देऄ दिया चांक kia कब ये चांक का आद या चांक इन्हीन सकता है पूर human लिकर लेकिन संतर्चर मैं लिखता हूं 3031 इसके मध्या बहुत मान आ जाएंगे 30.1 30.2 से लेकर 30.99 तक कोई भी मान आ सकता है ठीक है वह संतर्चर हो गया और यह इसके मध्या कोई मान नहीं आएगा उसके बाद करते हैं आगे नेस्ट की आए उसके बाद जैसी वर्गीगन की बात करेंगे तो हमें मैंने आपको जैसी एक यह मिनाई थी उसके अंदर मैंने एक बारम बारता लिखी थी जैसे मैं बारम बारता मना के लिखाता हूं आपको मैंने कोई सिंक या लिखी दो दो चार दो तीन तीन चार पांच चार तीन दो अब आपको इसकी बारम बारता त्यार करनी है तो देखो दो कितनी बारा है दो बार बार बारम बारता है बार बार दो कितनी बारा है दो एक दो तीन चार बारा है तो मैं इसका आगे लिख दूँँ का चार यानि इसकी दो की बारम बारता कितनी है चार है तो दो आया है वो चार बार है कितनी बार है चार बार है उसके बाद तीन तीन कितनी बार है एक दो तीन बार है उसके बाद चार कितनी बार है एक दो तीन बार है उसके बाद पांच कितनी बार है एक बार है यानि यह होती है बारम बार तभी कोई संक्या कितनी बार आ रही है उसमें और जितनी बार आएगी उतनी बार के अंकम आगे लिख देंगे दस बार आ रही है तो आगे दस लिख देंगे दो बार आ रही है तो लिख देंगे एक बार आ रही है तो एक लिख देंगे पांच बार आ रही है तो पांच लिख देंगे कि अब प्रिस्क्रत आंकड़े देखो मैंने भी लिखा था दो लिखा था तीन दो दो तीन चार पांच चार तीन यह इसको प्रिस्क्रत मिलाने के लिए हम क्या करते हैं बारबारता को एक है मात्रात्मक चर्म में वर्गिकर्ट करती है यह प्रिस्कत आंकड़ों को मात्रात्मक चर्म में वर्गिकर्ट करना या वर्गिकर्ट करना क्या कहलाता है बारंबारता का वित्रे ने कहलाता है जितने भी हमारे पास यह प्रिस्कत आंकड़ी है इनको मात्रा में वर्गिगत करते हैं कैसे करते हैं देखो दो कितनी बारा है दो तीन बारा है तीन कितनी बारा है तीन बारा है चार दो बार पांच एक बार यानि इनको जो मात्रा में वर्गिगत करते हैं आगे मात्रा इसको चर में वर्गिगत करने को यह हम क्या कहते है एक समान्य त्रिक्ता है यह बहुत ही बढ़ी त्रिक्ता है जिसको असानी से अब आपको सुम्धना रहे क्तिनी इसान नहीं है पहले तो आपको हर्ची देखनी पड़ती थी आपको पुछा देखना पड़ेगा एक दो तीन बार लेकिन जैसे आप अर्पों में डाल जिया है इसके अंदर आप से पुछे दो कितनी बार है तीन बार है तीन इतनी बार है तीन बार है या आपको सारे आंखड़े देखनी जूरत नहीं है आपको सिधा उसका बारंबारता देख लोगे दो की बारबारता तीन है तीन की बारबारता तीन है चार की बारबारता दो है पांच की बारबारता एक है इसका मतलब पांच एक बारी आए उस पूरे आंकड़े में उस जो आंकड़ों का डेरा आपने जो आंकड़ों को इकठा किये है उसके अंदर 5 है वो एक इबारा है चार है वो दो इबारा है तीन वो तीन इबारा है इसका मतलब बारा बारता है वितरीन क्या कहलाता है एप प्रिसकर्थ आगणों को मात्रात्म ग्रूप डेश सकते हो यह करने का एक आसान तरीक्टा है एक सरल तरीक्टा है यह जिसके द्वारा एक सरल तरीक्टे से आप क्या कर सकते हो इसको मात्रात्म ग्रूप डेश सकते हो यह बढ़िया तरीक्टे से उसको वर्गिकर्थ कर तेखते हैं आपको यही तु देखने हैं दो कितनी हैं बस एक बार गिन के लिक दो एक ही बार आपको क्या करना पड़ेगा इसको और यही करम में इसका बारमबार्ता लिखने पड़ेगी उसके बाद यह नहीं है आपको शारे हो निट नहीं है तीन का पुछे लो है बाकि आप देखने की जूट नहीं है यहां नहीं बारमबार्था वितन बहुत है जो एक स्क्रष आंक्डों को एक मातरात्मक चर्मे वर्गिद सब्सक्राइब करने का एक आसान त्रिका में बहुत है बारंबारता वीत रहना संधिये बात? two कि अब हम भात करते हैं बारंबारता जो कुछ इसके समंदीट कुछ बाते ही बारंबारता होती है कैसे यह से ट्यार की जाती है ,कैसे번 Supply अकिमें इत्यार करनाई था nucleus, वित्रन है क्या उसके बारे इंपड चुके अब आता है बारंबार्ता की संक्या कितनी होनी चाहिए संक्या देखों वरग मिलाते हैं क्या मिलाते हैं वरग सबसे बहुत इसको समझें मैंने लिखा 0 से 10 10 से 20 20 से 30 30 से 40 और 40 से 50 मैंने इतना लिख दिया ठीक है इसके साब मैंने इसकी बारंबार्ता लिख दी मैंने दो लिख दी एक तीन पांच चार इसका मतब जिरो से दस के मद्दे दो है दस और वीस के मद्दे एक है बीस और तीस के मद्दे तीन है 340 के मँद्रे 5jp आइशी के अंदर कुछ बात के होती है एक होती ही है है एक होती है उच्छ सिम्ह होगा है और गोता है मध्यमिंदू इनको समझे लो है यह क्या होता है देखो नीमंद शिम्हा वह उतक significance उप उतकी है जो आपने वर्यम्द हुण भरक मुनाये उसका जो पहला जो संक्यावा वो नीमंद सिम्ह होती है और जो बरग मना है उसकी जो सबसे बड़ी उपर वाली उचली सिमा होती है उचली सिमा देखो यह देखो यहाँ पर इसकी बरग की बात के लिए तो 0 है 99 सिमा और 10 है उचली सिमा यहाँ पर 10 है 99 सिमा 20 है उचली सिमा यहाँ पर 20 है 99 सिमा 30 है उचली सिमा और चालिस और पचास इसके अंदर बरग अंतरार हो कर लें इन सब को याद कर लेते हैं उसके बाद बाद करेंगे तो निवन सिमर उस सिमा के बारे पता चल गए आपको अगर परसन आप से पूछे तो आप बता सकते हो बरग की आप कह सकते हो पहली संक्या इसकी जो पहली संक्या होती है अगर आप से उस सिमा पुछे तो आप कह सकते हो वरग की दूसरी संक्या दूसरी क्या कौन सी है 10, 20, 30, 40, 50 ये कौन सी होगी उस सिमा होगी अब आप से बात करें वरग अंतराल की पहले ये कर लेते हैं देखो वरग अंतराल होता है उस सिमा और निवन सिमा के जो बीच का अंतराल होता है इसका हम एक सुतर लिग देते हैं वरग सिमा वरग अंतरा स्टराल बराबर उ uniqueness सिंभर है ने निवन सिंबार है कि कुछ सिंभर से आपको नीवन समा क्या कि आजए किछनी है तो कैसे देखो है कि यहां पर टेबल बड़ा ही दिप्रत को सासाथ में मैंने निकाल देता हूं वरख अंत्राव तो देखो कैसे निकलेगा बरकुंतरा उस्तिक दटनी हैurg this डिमान कितनी है जीरोट आपको उस्तिक में से निंज ख़ताई रहे हो तो 10 में से 0 के कितना है भेइश उसके पाद इसकी लिएफ गे आफ निमान सिमा कितनी है दस टिर उसके पर उसकी 30-20 प्राबर 10, 40-30 प्राबर 10 और 50-40 प्राबर 10 यह उता है बरग अंतराल और जो आपको एक बरग अंतराल मुलने का भी आपको तरिकाना चाहिए हम बनाएंगे अगे जिसे मालों मैं यह संका लग देता हूं मैं साथ साथ करते चलेंगे सब पूछ मैंने वो पहले वा तो बरग अंतराल मुलने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको एक तो देवलो सबसे छोटी सिमा को एक सबसे बड़ा अंग कौन सा है सबसे बड़ा कौन सा है साथ सबसे चोटा कौन सा है दो तो आपको इसके अधार पर इसका क्या मुलना पड़ेगा बरग त्यार करना प है चैसे आठ आठ से 10 यह पहले देखनी पड़ेगी तो निवन सिम्मा कौन सी है और उस सिम्मा कौन सी है उसको माइनस कर लेंगे जैसे साथ में से दो गए कितने मेंचे पांच इसके दार पर पांच अंतरार रखकर भी हम क्या कर सकते हैं एक वरब को त्यार कर सकते हैं तो तो लोग देखो कैसे उसके बाद आता है आपका मद्दे बिंदू के से निकलता है मद्दे बिंदू देखो जो मद्दे बिंदू का सुत्र होता है वो बहुत सिंपर सुत्र होता है ध्यान से देखो आप मद्दे बिंदू का सुत्र होता है मैं इसको एक बास आपका देता हूँ मजड्य बिंद्ध को जौड कर 2 से बाग देना है उस सिम्ह को जोड कर 2 से बाग करना यानि 2 से करना है तो कैसे, ऐसो उसी मा कितनी है, दस और जिरो को जोड़कर दो से बाग देंगे, यहां पर बीस और दस को जोड़कर दो से बाग देंगे, तीस और बीस को जोड़कर दो से बाग देंगे, पचास और चालिस को जोड़कर दो से बाग देंगे, यहां कि दो गया है पुरा दस से 20 20 10 30 20 40 30 उसके बाद 50 और 40 को जोड़कर 2 से भाग देगा देखो कि आके तो एक apply जनका रही है जब मातिया और की यह सकता प्रहभ और से कि ना ब्रगों व्रक के राग तो बंडिया के सही होता है आपको निकालना निकालना पड़ेगा तो मद्डर निकालना कुंछ रहुत कि अंड़्कुल से फंडता है बिल्कुल से चिंपल से उस सिम्मा में निमन सिम्मा को दोड़ना है और 2 से बाग देना है दखो इसको दोड़ा 10 और 0 कितना होते है 10 को 2 से बाग दिया कितना है 5 20 और 30 कितने होते है 30 को 2 से बाग दिया 15 30 और 20 कितने होते है 50 को 2 से बाग दिया 25 40 और 30 कितने होते है को यह आपका सिस्ट्म है ये आपको इसके आपको निमधर सबसे बहते हैं अब कि आरा के इस निवेगता नहीं है उसके बार वरग अंतराल आपको निकालना है यह बताना चाहिए वरग अंतराल सेम होता है मैंसा अग कितना रखना है वो भी हम निकाल लेंगा गई भी आपको संक्यासिती दे रखी है आप इसके तांक ने आपको दे रखी है क्योंगे आपको बारंबारता वितरन करना है तो मैं यह रखूँगा मैं यह यह दिरा जिया अब वरगंतरा पांच रखने तो जीरो से पांच से आपको निमें जिए आट डहा दो और यह कंदा दो कि मैं कि जोड़ने है इसका मतली है इसका माठे निकालने पड़टम एक जो तेंसा होती है राश्चियों का योग राश्चियों की संक्या राश्चियों का योग कितना हो रहा है दोनों को जोड़ देंगे संक्या कितनी है एक रेक दो यह एक यह एक दो है में सब को दो से भाग दे देंगे यह जब दो का जोस निकाला होते हैं ? निकालना होते हैं ? ा Betsyia erg generating के पर संक्लेच वाते लिए उससे विदा क्लेचीं की जिछ घाद देते इसमेद टेते हैं ? उसके बादय थन की क्या है ? लुक्त नेश्ट आप पड़ोगे बारम बारता वित्रन कैसे त्यार करें इसको त्यार के सिकरेंगे हैं किस पड़ार बारता वित्रन को त्यार कर सकते हैं तो इसके बारे में पढ़ते हैं बारम बारता वित्रन त्यार करने समय आपको कुछ बाते द्यार रखनी है एक तो आपको वरक अंतराल को ज्यान रखना है वरक अंतराल कितना रखना है आपको ठीक है उसके बाद आपको मद्दे बिंदू ग्यात रखना है मद्दे बिंदू का आपको पता होना चाहिए उसके बाद आपको उस सिमा का पता होना चाहिए उसके बाद आपको उस सिमा का की पता रखने हैं निए सिमा शी बना कर सकते हैं और और का निर्मान कर सकते हैं कि वरक अंतराल के दौरें वर्गों का निर्मान कर सकते हैं उसके बाद नेश्ट आता आपका कि यह दो नेश्ट करने पड़ेंगे तो बारंबार्था कि पित्रन की कि संक्या कितनी होनी चाहिए कि लिए तो मारे आंगो बनेट करता है ना बिमालिगता हूं जेरो से दस एक्श हूं 12 दस से 20 दीस तीज से टीस कि इतना होना चाहिए चाली मस जे पचाहठ III स उ चाश्ट यूने 90 से सो तक किस्टिनोड चाहिए यह तो मारे पřाउटमस करता है आगंडे कितने हैं पर हो सकता है मलम 사स की दिये हूं तो यहां तक ही बहुत है 40 से परिषर्ट तक है कि कि हो सकते हैं कि वेसकता है मैं अंसार ही हम क्या करते हैं उनका वरग बनाते हैं यानि वरगों का वितरन तभी होता है जब हमें आंकडों का पता होता है जो में कितनी संक्यां रखनी हैं हम वो संक्यां शिरफ और शिरफ आंकडों को देखकर ही रख सकते हैं आंकडे किस परकार के दिये हैं में कितने दिये ह मात्रा और दीने तो भी कि उस्सिमा कितने करें झी कोमें से 50 40 30 50 90 10 25 35 35 यह मैं आभी इस निसे 30 तक है तो उसके दान पर आपको क्या करना है अपना आज वरग वो त्यार करना है ताकि सारे के सारे आंक्ड़े आ जिसके अंदर ऐसा ना हो मैंने आपको इस प्रकार से वरग क्यार करने हैं ताकि सारे आंकड़े उसके अंदर समाहित हो जाएं कोई चुड़े न is को यह आंक्ता इसा हो जो फूड नहीं जाए और तो आपको जितने भी ह्याप्रिस कर श्राइब नहीं होते हुए उनको देख कर यह आपको complete करना है तिक रिए उसका वरक अंतरार को कैसे बहने नहीं तो नेक्स्ट करें के अंदर इसलिए मैं इस लिए क्लास को यह कितम कर रहा हूं कि जो जो वरकों वाली बात आई जो टेबल वाली बात है वो आपकी एक ही क्लास हो complete उस एक क्लास के अंदर टोटल आप वरक मुझाना सीख जाओं यहां तक आप पड़ लेना उसके बाद हम नेक्स्ट जो करेंगे वह टोटल वरक त्यार करना स्काएंगे आपको किस पकार त्यार करना हमें ठीक है आज तक इतना ही नेक्स्ट प्लास में मिलते हैं थैंक यू